सावन का महीना है और सावन में बहुत से लोग लहसुन और प्याज नहीं खाते हैं और टमाटर तो इतने ज़्यादा महंगे हो रहे हैं कि समझ नहीं आ रहा कि सब्जी बनाए तो क्या बनाएं। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बिना लहसुन, बिना प्याज और बिना टमाटर के ढाबा स्टाइल Chhole Recipe। इतना गजब का स्वाद है कि आपने अपनी ज़िंदगी में ऐसा स्वाद कभी नहीं चखा होगा। बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही आसान है इसे बनाना। इस वीडियो को देखने के बाद इसे आप बनाने से रह नहीं पाएंगे और खाने के बाद तो क्या, कोई देखकर भी नहीं बता पाएगा कि आपने इसे बिना लहसुन, बिना प्याज और बिना टमाटर के बनाया है। वीडियो लास्ट तक देखिएगा, आपको देखने के बाद बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। Hello friends, welcome back to my channel yummybake और मैं हूं दीपाली। तो आइए शुरू करते हैं आज की मज़ेदार छोले की रेसिपी, वो भी बिना लहसुन, बिना प्याज और बिना टमाटर के। सबसे पहले मैंने लिया था बाउल। बाउल में काबुली वाले चने लिए थे और अच्छे से मैंने इसे भिगो लिया था। लगभग एक कप मैंने चने लिए थे। बढ़िया से मैंने धो करके उसको मैंने दो कप पानी में डाल के अच्छे से फुला लिया था। अब आप देख सकते हैं ये बढ़िया से फूल कर तैयार हो गए हैं। आप चाहें तो इसे गर्म पानी में भी भिगो सकते हैं ताकि ये जल्दी से तैयार हो जाए। मैंने इसे पाँच से छः घंटे के लिए भिगो के रखा था। चलिए इसको हम बॉईल करते हैं। तो हमें इस छोले को डालने से पहले ये ध्यान रखना होगा कि हमें पानी छोलों में उतना ही डालना है जितना हम अच्छे तरीके से इसको पका सकें, क्योंकि सारे पानी को ही हमें इस्तेमाल करना है। अब यहाँ एक छोटी सी खास चीज़ है जो आपकी रेसिपी में बढ़िया कलर देगी और बढ़िया टेस्ट देगी। तो यहाँ मैंने एक कॉटन का कपड़ा लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ी इलायची, तीन चार लौंग, एक तेज पत्ता और दो हरी इलायची। साथ ही इसमें बढ़िया टेस्ट और कलर देने के लिए एक छोटी चम्मच डाल रही हूँ चाय पत्ती। ये वही चाय पत्ती है जिससे आप रोज़ चाय बनाते हैं। इसी से हम इन छोलों में बहुत ही बढ़िया टेस्ट और कलर लाएंगे। अब इसे बहुत ही बढ़िया से बांध लेंगे या फिर इसकी पोटली बना देंगे और छोलों के अंदर डाल देंगे। इससे बहुत ही आसानी से छोलों में कलर और टेस्ट भी आ जाएगा और सारी सूखी चीज़ों को हम आसानी से हटा भी सकते हैं। साथ में हम जो पानी यूज़ कर रहे हैं वो चाय पत्ती की वजह से ख़राब भी नहीं होगा। अब हम कुकर को पैक करेंगे और तीन से चार सीटी आने तक कुक करेंगे। आप देख सकते हैं बढ़िया से सीटी निकल गई है। अब छोलों को चेक करते हैं। ये देखिए छोले पक गए हैं और आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया कलर भी आया है। हमें इस पानी को फेंकना नहीं है, इससे छोलों में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। इसलिए मैंने आपको पहले ही कह दिया था पानी आप उतना ही यूज़ करें जितना कि छोले उबल जाएं, क्योंकि हमें इसका पानी फेंकना नहीं है, इस पानी को भी यूज़ करना है। अब हम कुकर को साइड में रखेंगे और नए तरीके से मसाला तैयार करते हैं, वो भी बिना लहसुन, प्याज और टमाटर के। हम लेंगे बाउल, बाउल में डालेंगे एक कप दही। जितने हम छोले लेंगे उतना ही दही यूज़ करेंगे। मैंने एक कप छोले लिए हैं तो मैं एक कप दही यूज़ करूंगी। बस आप ये चेक कर लीजिए कि दही जो है ना ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। चाहे तो आप दही मार्केट का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर घर का जमा भी यूज़ कर सकते हैं, पर दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए।
अब हम दही में डालेंगे सूखे मसाले। यहाँ मैं डाल रही हूँ घर का बना एक table spoon kitchen king masala. Kitchen king masala की लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। साथ में डालेंगे एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून कसूरी मेथी। कसूरी मेथी डालने से सब्जी में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालने से हमारी रेसिपी में टमाटर की कमी दूर होगी और बढ़िया कलर भी आएगा। एक टीस्पून अमचूर पाउडर डालकर सभी मसालों को दही में मिक्स करेंगे। सूखे मसाले हमें रेसिपी में इतने ही यूज़ करने हैं, बहुत सारे मसाले भर भर के नहीं डालने हैं। सभी मसालों को दही में बढ़िया से फेंटेंगे और 10 मिनट के लिए इसे ढककर रखेंगे। याद रखिएगा, इसमें पानी यूज़ नहीं करना है। ढककर रखने से सारे मसाले दही में बढ़िया से फूल जाएंगे और तभी तो सब्जी में बहुत ही बढ़िया स्वाद आएगा। अब हम गैस पर रखेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे चार टेबल स्पून सरसों का तेल। तेल गरम होते ही लो मीडियम फ्लेम पर एक टेबल स्पून जीरा डालेंगे। जीरा तड़कते ही हम डालेंगे एक टेबल स्पून बेसन। बेसन से सब्जी में बहुत ही मज़ेदार टेस्ट आएगा और थिकनेस भी आएगी। इसको लो मीडियम फ्लेम पर पाँच से सात मिनट तक भूनेंगे। इससे बेसन का कच्चापन निकल जाएगा। जब ये भूनेंगे तो इसकी खुशबू से ही पता चलेगा कि ये बढ़िया से पक गया है। याद रखिएगा, बेसन का कलर येलो ही रहना चाहिए, बेसन को जलाना नहीं है। अब हम डालेंगे हमारे दही और मसाले और इसे हम लो फ्लेम पर ही डालेंगे, नहीं तो दही फट सकता है। सभी मसालों को बढ़िया से डालकर पाँच मिनट तक चलाते रहना है। पाँच मिनट तक लगातार चलाते हुए दही फटेगा नहीं। मैं बार बार बता रही हूँ, लो फ्लेम पर ही हमें इसे पकाना है। यकीन मानिए, ये सब्जी इतनी बढ़िया, इतनी टेस्टी बनती है ना कि इसे खाने के बाद कोई नहीं बता पाएगा कि आपने ये बिना टमाटर के बनाई है। पाँच मिनट तक अच्छे से पकाने के बाद अब मीडियम फ्लेम पर इसे ढककर पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। ध्यान से सुनिएगा, पाँच मिनट मैंने बिना ढके इसे पकाया लो फ्लेम पर। उसके बाद हम पाँच मिनट पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर, वो भी ढककर। पाँच मिनट हो गए हैं, ये देखिए मसाले बढ़िया से पक गए हैं और मसालों ने तेल भी छोड़ दिया है। इस स्टेज पर हम डालेंगे छोले। जो छोले का पानी है वो भी डाल देंगे। अब हम इसमें एक टीस्पून नमक डालेंगे। नमक आप स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और सब्जी को थोड़ा स्पाइसी बनाने के लिए हम डालेंगे पाँच से छः कटी हरी मिर्च और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। याद रहे, फ्लेम को लो टू मीडियम करेंगे और सभी चीज़ों को बढ़िया से पाँच से सात मिनट तक पकाएंगे। पाँच से सात मिनट हो गए हैं। ये देखिए छोले बहुत ही शानदार और बहुत ही मज़े के बने हैं। आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख रहे हैं, कहीं से लग रहे हैं कि ये छोले बिना लहसुन प्याज और बिना टमाटर के बनाए हैं। मेरे घर में तो सभी ने यही बोला था कि बिना लहसुन प्याज और टमाटर के मज़ेदार छोले बन ही नहीं सकते। फिर मैंने इसे बनाया और सबको खिलाया, सबने बहुत ज़्यादा तारीफ़ करी। छोले हमारे तैयार हैं। इसमें हम धनिए के पत्ते डालेंगे।
और इसे सर्व करेंगे। बहुत से घरों में ऐसे लोग भी होते हैं जो पूरी ज़िंदगी लहसुन और प्याज इस्तेमाल नहीं करते हैं। अगर आप ऐसे किसी को जानते हैं तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। लीजिए, तैयार है हमारे बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही शानदार छोले। अब आप इसे पूड़ी के साथ, चावल के साथ या भटूरे के साथ खाएं, सभी के साथ ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप भी बनाकर ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।